Hello friends, a warm welcome to all of you in my YouTube channel Akhilesh education centre. This is Akhilesh Kumar. दोस्तों, आज हम लोग क्लास नाइन्थ में जो गति का चैप्टर है physics में, हम लोग उस पर आज चर्चा करेंगे और उसके बारे में हम लोग ये पढ़ेंगे कि जो उसमें आपके रिलेटेड हैं बहुविकल्पीय प्रश्न जिन्हें आप कह सकते हैं, उनका अध्ययन आज हमें करना है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग अपने सेशन की शुरुआत करते हैं और उससे पहले आप सबसे एक निवेदन कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो Akhilesh education centre YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आपकी परीक्षा के लिए हम लगातार काम कर रहे हैं, तो आप लोग जुड़े रहिए, आपको निश्चित ही सफलता बहुत शीघ्र प्राप्त होगी। चलिए हम लोग अब बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं और आ जाते हैं अपने पहले क्वेश्चन पर। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो आप लोग भी कमेंट के माध्यम से बताते रहिएगा कि जो आपका पहला क्वेश्चन कह रहा है इसका आंसर कमेंट करके बताइए यदि आपको पता है। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं यहाँ जो निर्देश दिया गया है, निर्देश में आपको ये बताया गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए वैकल्पिक उत्तरों में सही उत्तर का चयन कीजिए। तो आपको यहाँ पर जो सही लगता है उस पर आप टिक कर दीजिए और जो गलत है उसको आपको छोड़ देना है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपका कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है। निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है। तो दूरी आपको पता है अदिश राशि है, द्रव्यमान भी आपकी अदिश राशि है, समय भी अदिश राशि है, तो आपका जो सदिश राशि बचती है वो है आपकी सदिश राशि ये, यानी कि वेग आपकी सदिश राशि है। तो आप क्या करेंगे, पहले में आपका वेग सही हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। यदि आपको दूसरा क्वेश्चन पता है तो आप कमेंट के माध्यम से बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सी आपकी अदिश राशि है। पीछे आपसे पूछा गया था सदिश राशि है, इस बार आपसे पूछा जा रहा है कौन सी अदिश राशि है। तो विस्थापन आपको पता है कि ये आपकी सदिश राशि है, बल भी आपका सदिश राशि है, त्वरण आपको पता है कि ये आपकी सदिश राशि है। जो बचता है अर्थात दूरी, ये आपका हो जाएगा अदिश राशि और ये आपका सही है। तो कमेंट करके बताइए क्या ये आपको पहले से पता था। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है विस्थापन, विस्थापन का मात्रक बताइए आप। विस्थापन का मात्रक, ये आपका सेकंड जो है ये समय का मात्रक है, न्यूटन बल का मात्रक है, मीटर प्रति सेकंड वेग का मात्रक है। तो विस्थापन हो जाएगा आपका, जो विस्थापन का मात्रक निकल कर आएगा वो होगा मीटर।
तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा कि विस्थापन में आपको मीटर पर टिक करना है। आगे चलते हैं हम लोग और इस प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट में बताइए कि कौन सा ऑप्शन सही है। यहाँ कह रहा है चाल का मात्रक है, तो आप जानते हैं मीटर जो होता है ये दूरी का मात्रक है, मीटर गुणे सेकंड। आप देखिए ये भी नहीं हो सकता, और मीटर प्रति सेकंड ये होता है, क्योंकि चाल बराबर आपका क्या होता है, तो चाल बराबर दूरी बटे समय, चाल बराबर दूरी बटे समय, और दूरी का मात्रक आपको पता है मीटर होता है, दूरी का मात्रक मीटर होता है, इसलिए आपका हो जाएगा जो चाल बराबर है वो दूरी बटे समय, क्योंकि दूरी का मात्रक मीटर और समय का मात्रक सेकंड, तो मीटर प्रति सेकंड आपका सही हो जाएगा। तो आप तीसरे ऑप्शन पर जा सकते हैं, जाइए, ये एकदम करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, कह रहा है वेग का मात्रक, तो वेग बराबर आपका क्या होता है बताइए हमें। वेग बराबर होता है आपका विस्थापन, वेग बराबर विस्थापन बटे समय, वेग बराबर विस्थापन बटे समय, और विस्थापन का मात्रक आपने अभी पढ़ा है मीटर और समय का मात्रक सेकंड। तो यहाँ से आपको निकल कर आ जाता है कि जो विस्थाप वेग का मात्रक होगा वो मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। छह नंबर में कह रहा है त्वरण का मात्रक बताइए। तो आप जानते हैं जो न्यूटन होता है ये बल का मात्रक है, किलोग्राम इंटू सेकंड ये हो नहीं सकता, क्योंकि आप एसआई पद्धति में जैसे आप किलोग्राम इंटू मीटर प्रति सेकंड बोल सकते हैं, तो यहाँ पर यह भी नहीं है क्योंकि किलोग्राम द्रव्यमान का मात्रक है और सेकंड समय का, द्रव्यमान बटे समय, ये गलत बात है। तीसरे में आपको किलोग्राम इंटू सेकंड कराइए मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, तो त्वरण बराबर क्या होता है, वेग बटे समयांतर। त्वरण बराबर देखिए एफ बराबर आप जानते हैं यम ए होता है, तो ए बराबर आपका क्या हो जाएगा एफ बाई यम। ए आपका है त्वरण और यम आपका ए त्वरण है, एफ बल है और यम क्या है, तो यम आपका द्रव्यमान है। देखिए इसे हम लोग एफ को बोलते हैं न्यूटन और इसे हम लोग कहते हैं एफ बराबर देखिए आपका क्या होता है यम ए, यम ए, तो यम को बोलते हैं किलोग्राम, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, और ए आपका त्वरण है, त्वरण को हम लोग कहते हैं मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो ये हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, यहाँ से निकल कर आ जाएगा। तो आप ऑप्शन नंबर चार पर टिक कर दीजिए। आगे चलते हैं हम लोग, देखते हैं सातवां क्वेश्चन कह रहा है वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं। तो आप जानते हैं वेग परिवर्तन की दर कह रहा है, त्वरण बराबर आपका क्या होता है, वेग परिवर्तन, वेग परिवर्तन बटे समय। तो वेग परिवर्तन की दर को हम लोग त्वरण कहते हैं। वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। फार्मूला याद होगा तो आप निकाल लेंगे, क्योंकि त्वरण बराबर वेग बटे समय होता है। आगे चलते हैं, आठ नंबर का क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है, देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा लॉजिकल है, आपको समझना है कि 35 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही कार 12 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी। तो सबसे पहले तो आपको ये दिया गया है किलोमीटर प्रति घंटा और ये मिनट में दिया गया है, तो हम किलोमीटर प्रति घंटे में ही सॉल्व करते हैं। लेकिन क्या करेंगे, देखिए 35 किलोमीटर इसको भी हम लोग बदल लेते हैं घंटे में, तो बारह बटे साठ, बारह बटे साठ। और अब हम लोग काट पीट करते हैं यहाँ पर, तो देखिए काटेंगे तो क्या आएगा आपका, समझिए बारह इक्यानम बारह, बारह पंचे साठ और पाँच इक्यानम पाँच, पाँच सते पैंतीस, और ये आ जाएगा सात किलोमीटर। तो ऑप्शन है आपका बिल्कुल option number A is correct option. तो आगे चलिए हम लोग नौवें क्वेश्चन पर चलते हैं। नौवां क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है, कह रहा है एक मोटर कार का वेग पाँच सेकंड में चालीस मीटर से बढ़कर, कह रहा है पाँच सेकंड में, फिर से पीछे आ जाते हैं, चलिए देखिए कह रहा है आपका हम्म, एक मोटर कार का वेग पाँच सेकंड में चालीस मीटर प्रति सेकंड से घटकर बीस मीटर प्रति सेकंड हो जाता है, मोटर कार का मंदन ज्ञात कीजिए। मंदन ज्ञात करने के लिए ऋणात्मक त्वरण को मंदन कहते हैं। तो त्वरण बराबर वेग परिवर्तन बटे समय, 40 में से 20 घट रहा है तो 20 बच रहा है, बटे समय 5 है तो 5 चौक 20 और मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है त्वरण का मात्रक, इसलिए आपका जो ऑप्शन है ये वाला सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार is correct option in this question. आगे चलते हैं हम लोग दसवां देखते हैं। दसवें में आपको कह रहा है एक धावक जिसे रेसर बोलते हैं, चार सेकंड में पाँच मीटर प्रति सेकंड के वेग से दौड़ते हुए नौ मीटर प्रति सेकंड का वेग प्राप्त कर लेता है। धावक का त्वरण ए बराबर वेग परिवर्तन, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग। तो प्रारंभिक वेग कितना है पाँच, लिखते हैं पाँच बटे समय कितना चार, तो ये चार बटे चार यानी कि एक आ गया, और मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, तो एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर आपका ऑप्शन नंबर सेकंड है, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं ग्यारह नंबर करा जो आपकी वृत्तीय गति होती है, वक्रीय गति होती है, उसमें आपका क्या होता है। तो कह रहा है गति की दिशा निरंतर बदलती रहती है, गति की दिशा निर्धारित रहती है, वेग ये निर्धारित नहीं रहती। पहली बात आप याद रखिए कि कोई भी ये दिशा निर्धारित नहीं होती है, त्वरण शून्य नहीं रहता है, वेग नियत नहीं रहता है, वेग हमेशा बदलता, गति की दिशा निरंतर आपकी बदलती रहती है। क्यों? देखिए एक वृत्ताकार पथ है, आपने यहाँ पर क्या किया, एक पत्थर को बांधकर इस पर आप गति करा रहे हैं, मान लीजिए इस स्थान पर आप हाथ को छोड़ देते हैं, यहाँ से लगने वाला अभिकेंद्र बल, तो ये पत्थर इस दिशा में निकल जाएगा। यहाँ पर छोड़ते हैं तो इस दिशा में निकल जाएगा, यहाँ पर छोड़ते हैं तो इस दिशा में निकल जाएगा। अतः आप कह सकते हैं कि दिशा जो है वो निरंतर बदलती रहती है। बारह नंबर आपसे कह रहा है किसी कार की चाल 10 सेकंड में 20 किलोमीटर प्रति घंटा से 50 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है, आपको त्वरण बताना है। तो देखिए सेकंड यहाँ पर दिया गया है और ये किलोमीटर प्रति घंटा है। क्या करना है हमें, तो इसको पहले हम बदल लेते हैं, कितना आ जाता है 50 में से त्वरण बराबर आप जानते हैं ये वेग परिवर्तन बटे समयांतर, तो 50 माइनस बीस बटे दस, पचास माइनस बीस कितना हो गया, ये आपका 30 और साथ में किलोमीटर प्रति घंटा है। तो किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करते हैं, तो तीस गुणे पाँच बटे अट्ठारह हम लोग कर देते हैं, तीस गुणे पाँच बटे अट्ठारह कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड और साथ ही साथ यहाँ पर दिया गया है समय दस सेकंड का। ये पाँच के नम पाँच, पाँच दूनी दस, दो एक नम दो, दो पंद्रह में तीस, पंद्रह बटे अठारह आ गया, तीन पचे पंद्रह, तीन छंग अठारह, पाँच बटे छः, तो पाँच बटे छः आपका आ गया। इसको भाग देंगे, देखिए जीरो हो गया, यहाँ लग गया आपका जीरो दशमलव छः अठे अड़तालीस, बीस बचा छात्रिक अट्ठारह, जीरो दशमलव आठ तीन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। देखिए ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट हो जाएगा। तेरह नंबर पर चलते हैं हम लोग। कह रहा है किसी पिंड का त्वरण शून्य होगा यदि, कह रहा है चाल समान हो तो त्वरण शून्य नहीं होगा, स्थिर हो तब भी शून्य नहीं होगा, ऋजु रेखा में गति कर रही हो तब भी शून्य नहीं होगा, लेकिन यदि समय का जो वस्तु का समान समय में विस्थापन समान हो तो आपका जो त्वरण है वो शून्य होता है। आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर चौदह आपसे कह रहा है एक गतिमान कण का मंदन पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, त्वरण ज्ञात कीजिए। तो हम लोग ऋणात्मक त्वरण को मंदन कहते हैं और मंदन है तो ए बराबर हो जाएगा आपका माइनस पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो त्वरण आपका कितना होगा, ए बराबर माइनस ए, इसलिए आपका माइनस ए जो है वही ए के बराबर हो जाएगा, अर्थात सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो सी ऑप्शन पर आप यहाँ पर जाएंगे। आगे चलिए हम लोग देखते हैं लास्ट क्वेश्चन। और याद रखिए ये जो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है ये आप यदि अभी तक देखे हैं तो इस प्रश्न का आंसर आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में बताना है। इस आंसर इसका कमेंट बॉक्स में बताइए कमेंट करके कि इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा। और यदि आप इसमें आप कमेंट करके सही बताते हैं तो अगले वीडियो में सबसे पहले आपको विनर घोषित किया जाएगा और आपका नाम लिया जाएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। लेकिन आप सब यदि अभी तक वीडियो देखे हैं, वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार के वीडियो आपको हमेशा मिलते रहते हैं। आप ये एक दिवसीय परीक्षाओं में भी ये इम्पोर्टेंट है और आपकी परीक्षा की दृष्टि से तो इम्पोर्टेंट है ही। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अच्छे से पढ़ते रहिए।